Good morning to all of you. Myself Sandip Kumar from Chanakya College of Education, Bettiah. My dear student, आज की जो मैं यह कक्षा ले रहा हूँ यह डीएलएड सेकेंड ईयर वालों के लिए है, जो कि पेपर हो जाता है S-4 स्वयं की समझ, जिसके अंतर्गत मैं आज इकाई तीन पढ़ाने जा रहा हूँ, जो कि आपका इकाई तीन का नाम हो जाता है अपने कार्यों तथा जीवन उद्देश्यों की समझ, जिसके अंतर्गत माय डियर स्टूडेंट मैं आज आपको बताने जा रहा हूँ जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने के लिए इच्छा शक्ति क्यों उपयोगी है। तो चलिए हम लोग देखते हैं जीवन के लक्ष्यों को प्राप्त करने में इच्छा शक्ति क्यों उपयोगी है। तो कहता है माय डियर स्टूडेंट, यहाँ कहता है कि प्रत्येक व्यक्ति के जीवन के अनेक लक्ष्य तथा उद्देश्य होते हैं। यानी कि हम लोग जानते हैं कि जो भी व्यक्ति होते हैं, प्रत्येक व्यक्ति का जो अपना लक्ष्य यानी जो एम होता है या जो उसका ऑब्जेक्ट होता है, उद्देश्य क्या होता है, अलग-अलग प्रकार के अनेकों प्रकार का होता है, जिसके आधार पर वह स्वयं की आकांक्षाओं को पूर्ण करना चाहता है। यानी कि यही लक्ष्य और उद्देश्य के आधार पर वह क्या करना चाहता है, अपनी स्वयं की आकांक्षाओं को पूर्ण करना चाहता है। अतः इन लक्ष्यों को इस प्रकार बनाया जाए जिससे व्यक्ति का जीवन उद्देश्यपूर्ण हो सके। यानी कि लक्ष्य, देखिए कहने का मतलब है यहाँ पर लक्ष्य या आपका क्या कह जाता है लक्ष्य या आपका कहता है कि क्या कहा जाता है उद्देश्य, यह तभी पॉसिबल है, तभी संभव होता है जब आप उसके ऊपर पूर्ण रूप से क्या रहेंगे, पूर्ण रूप से उसको करने का प्रयत्न करेंगे तभी। ये नहीं कि अब हमारा लक्ष्य है कि हाँ आगे चलकर डॉक्टर बनना है, अब सिर्फ सोच रहे हैं, उसके लिए कार्य कर रहे हैं, नहीं कर रहे हैं, तो हम कभी नहीं बन सकते हैं। तो वही कहता है अतः उन लक्ष्यों को इस प्रकार बनाया जाए जिससे व्यक्ति का जीवन उद्देश्यपूर्ण हो सके। आगे कहता है कि मनुष्य का जीवन प्रत्येक कार्य किसी न किसी उद्देश्य की पूर्ति हेतु करता रहता है। यानी कि जो मनुष्य का जो जीवन है, देखिए इस समाज में जो भी मनुष्य हैं उनका जीवन कोई ना कोई कार्य पर पूर्ण रूप से क्या है, पूर्ण रूप से उद्देश्यपूर्ण है। यानी कि व्यक्ति किसी न किसी कार्य को हमेशा करता ही रहता है। किसी भी व्यक्ति को धन लेने की इच्छा होती है, किसी का उद्देश्य जीवन में स्वयं को ऊंचा बढ़ाना होता है। देखिए किसी कोई व्यक्ति होता है उस चाहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा धन अर्जित करे, कोई चाहता है कि उसकी जो उद्देश्य है यानी जो ऑब्जेक्ट है उसका पूर्ति हो, कोई चाहता है कि हम आगे बढ़ें, तो वही कहता है कि किसी व्यक्ति को धन लेने की इच्छा होती है, किसी का उद्देश्य जीवन में स्वयं को ऊंचा बढ़ाना होता है। अतः इस प्रकार प्रत्येक व्यक्ति के जीवन के लक्ष्य तथा उद्देश्य क्या होते हैं, भिन्न भिन्न होते हैं, जिन्हें प्राप्त करने हेतु व्यक्ति पूर्ण पूर्णतः क्या करता है, पर्याप्त करते रहते हैं। यानी कि किसी अपने लक्ष्य को, अपने उद्देश्य को प्राप्त करने के लिए व्यक्ति क्या रहता है, हमेशा लगा रहता है। आगे कहता है मनुष्य अपने उद्देश्यों की प्राप्ति हेतु स्वयं की इच्छा शक्ति यानी कि इच्छा शक्ति यानी कि विल पावर को मजबूत बनाती है। यानी कि जब हमारे उद्देश्य की प्राप्ति अगर होती है या हम उद्देश्य की प्राप्ति करना चाहते हैं या अपने लक्ष्य की प्राप्ति करना चाहते हैं, तो सबसे पहले हमारे अंदर में क्या होती है, स्व इच्छा शक्ति क्या होती है, मजबूत बनाते हैं। सबसे पहले हमें अपने इच्छा शक्ति को मजबूत बनाना चाहिए। इच्छा शक्ति के द्वारा ही उद्देश्यों की पूर्ति की जा सकती है। यानी कि जो भी हमारा ऑब्जेक्ट है, जो भी हमारा उद्देश्य है, जब आपका इच्छा शक्ति पूर्ण रूप से मजबूत हो जाता है तब हम अपने उद्देश्यों की प्राप्ति कर सकते हैं। अब हम लोग देखते हैं कि इच्छा शक्ति क्या है, व्हाट इज विल पावर. तो माय डियर स्टूडेंट, यहाँ पर कहता है कि विल पावर हमारे मन में ढेरों इच्छाएं उत्पन्न होती है, यानी अनेकों प्रकार की इच्छाएं क्या होती है, उत्पन्न होती है। हम ये बनेंगे, हम वो करेंगे, हम ऐसे करेंगे। तो कोई ज़रूरी नहीं कि जितने भी इच्छाएं हमारे अंदर में उत्पन्न होती है हम वो सारे इच्छाएं हमारी पूरी हो जाती है। नहीं, वो इच्छाएं पूरी होने के लिए हमें उस लायक अपने आप को बनाना पड़ता है। जब हम उसको, जब हम अपने आप को उसके लायक बना लेते हैं तो जाहिर सी बात है हमारी इच्छा की पूर्ति हो जाती है। यानी कि हमारे मन में जो भी इच्छाएं उत्पन्न होती है वो हो जाती है। तो वही कहता है कि हमारे मन में ढेर सारी इच्छाएं उत्पन्न होती है। जिस वस्तु की हम मन में अभिलाषा करते हैं, यानी सोचते हैं, विचारते हैं, हमारा मन अपनी कल्पना में उस वस्तु का क्या करता है, निर्माण करता है। हमारी हार्दिक इच्छाएं, प्रेरणाएं कोई कल्पना नहीं होती, बल्कि ये आगाज होती है। वास्तविकता है कि इन ढेरों इच्छाओं में से जो सबसे प्रबल होगा, यानी जो सबसे ऊंचा होगा, वह हमारा क्या कहलाता है, इच्छा शक्ति कहलाता है। इस इच्छा इच्छा शक्ति के बाद ही कर्म सृष्टि की प्रक्रिया क्या होती है, शुरू होती है। अंत अतः और अंत में वह कार्य रूप में क्या होता है, परिणित, कहता है कि परिणित हो जाती है। मनोवैज्ञानिक भी कहते हैं कि सभी रचनात्मक कार्यों के पीछे इच्छा शक्ति यानी कि विल पावर ही क्रियाशील होता है। तो देखिए यहाँ कहता है विल पावर यानी कि हमारे मन में इच्छा शक्ति क्या होती है, यानी कि विल पावर यानी हमारे मन में बहुत सारी कामों को लेकर बहुत सारे इच्छाएं उत्पन्न होती है, उसमें से जो सबसे प्रबल होता है, यानी कि जिसमें हम अपना पूर्ण रूप से तन मन धन लगा देते हैं, अपनी रुचि देते हैं और रुचि करके जो प्राप्त करते हैं वही हमारा क्या हो गया, इच्छा शक्ति यानी कि इच्छा शक्ति के द्वारा हमें उसकी प्राप्ति होती है। तो जो भी हमारे मन में उत्पन्न होती है, कोई ज़रूरी नहीं कि वो सारी चीज़ हमारी पूर्ति ही हो, उसमें से जो सबसे महत्वपूर्ण होता है वह हमारा पूर्ति होता है। तो ये कहलाता है हमारा इच्छा शक्ति, यानी कि इच्छा शक्ति विल पावर, जो हमारे मस्तिष्क के द्वारा होता है। आगे कहता है अतः स्पष्ट है कि, अतः स्पष्ट है कि, स्पष्ट है कि इच्छा शक्ति के कार्य के रूप में परिणत होने का एक विकास क्रम होता है जो इस प्रकार से होता है। मन में ढेरों इच्छाओं में से जो अधिक बलवती होती है वह हमारी इच्छा शक्ति बनती है। यानी कि हमारे मन में जितने भी इच्छाएं होती है उनमें से जो सबसे अधिक प्रबल होता है वह हमारी इच्छा शक्ति बनती है। उसके बाद कहता है इच्छा शक्ति में जैसे जैसे प्रबलता आता है उसका स्वरूप भी अंत में हमारी रुचि में बदल जाती है। यानी कि जैसे जैसे हम उसके नज़दीक जाते हैं और हमें जैसे जैसे वो प्राप्त होने का लगता है कि अब हमें प्राप्त हो रहा है तो उसमें क्या होता है, हमारा रुचि उत्पन्न हो जाता है। ठीक है, जैसे कि यहाँ पर एक आलेख के द्वारा, आरेख के द्वारा दर्शाया जाता है। जैसे कहता है यहाँ प्रवृत्ति, शौक, रुचि। मैं इस चीज़ को ऑलरेडी आपके क्लास में बता चुका हूँ, लेकिन फिर से मैं इसको बता रहा हूँ। तो देखिए यहाँ प्रवृत्ति, शौक और इच्छा, ये तीन चीज़ दे रहा है। तो प्रवृत्ति से आपका क्या होता है, दृढ़ इच्छा शक्ति। अब देखिए कि ये कैसे बढ़ता है। सबसे पहले हमारे मन में इच्छाएं उत्पन्न होती है। अब उस इच्छाएं को प्राप्त करने के लिए हम क्या करते हैं, दृढ़ इच्छा शक्ति की उत्पत्ति होती है। दृढ़ इच्छा शक्ति से प्रवृत्ति बढ़ती है और प्रवृत्ति से आपका शौक और शौक से आपका रुचि, और रुचि क्या होता है, मनुष्य का ध्यान केंद्रित होता है। तो यहाँ पर कहता है कि दृढ़ इच्छा शक्ति के अभाव में रुचि उत्पन्न नहीं होती है। देख रहे हैं जैसे रुचि के अभाव में हमें सफलता नहीं मिलेगी। यानी कि देखिए जब तक हमारे अंदर में दृढ़ इच्छा यानी कि किसी चीज़ को पाने की इच्छा नहीं होती है तब तक हमारे अंदर में उसके प्रति कोई रुचि उत्पन्न नहीं होगी। और जब रुचि उत्पन्न नहीं होगा तो हमारे कार्य में कभी सफलता नहीं मिलेगी। क्यों? क्योंकि मैं उस कार्य को बिना मन का करता हूँ और अपनी रुचि के अनुसार अगर उस कार्य को करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उस कार्य के अंतर्गत हमारे लक्ष्य का निर्माण स्वतः यानी स्वयं से होता रहता है और हमें उस कार्य की प्राप्ति पूर्ण रूप से क्या हो जाता है, हो जाता है। आगे कहता है कि लक्ष्य निर्धारण के बाद लक्ष्य प्राप्ति की पूर्व तैयारी का होना आवश्यक है। यानी लक्ष्य निर्धारण यानी जो चीज़ की हम निर्धारण किए हैं, जो लक्ष्य की, उसका तैयारी होनी चाहिए। और इस क्रम में सर्वप्रथम इच्छा शक्ति को सुदृढ़ करना, जिससे अबाध रूप से हम लक्ष्य की ओर बढ़ते रहे। यानी कि देखिए लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए सबसे पहले अपनी तैयारी जरूरी है। जब तक हम तैयारी नहीं करेंगे तब तक हमें हमारी लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होगी। और तैयारी करने के लिए हमारे मन में रुचि उत्पन्न होनी चाहिए। रुचि आएगी तो हमें उस विषय में अच्छा लगेगा। जब वो विषय हमें अच्छा लगेगा तो उसमें क्या होगा, हमें उस, उस उसके उस क्षेत्र में हम क्या होगा, आगे की ओर बढ़ते चले जाएंगे। अतः अब प्रश्न उठता है कि इच्छा शक्ति के बावजूद भी अधिकांश लोग लक्ष्य सिद्धि में क्यों असफल होते हैं। यानी कि देखिए, बहुत ऐसा लोग होता है जो अपना चारों तरफ से अपना क्या करते हैं, विल पावर लगा देते हैं, सारे चीज़ को पूरी इच्छा के साथ, पूरी रुचि के साथ किसी काम को करते हैं, लेकिन उसके बाद भी उन्हें सफलता की प्राप्ति नहीं होती है, वे असफल होते हैं। इसका कारण क्या है? तो इसका कारण है कि व्यक्ति, सफल व्यक्ति, इसका कारण क्या है? तो इसका कारण यह है कि सफल व्यक्ति अपनी इच्छा शक्ति को सुदृढ़ करके रुचि, लगन, उत्साह, आत्मविश्वास तथा योग्यता से कार्य करते हैं, जबकि असफल व्यक्ति को बोझ समझकर बेबस करते हैं, जिस कारण वह कार्य तो कार्य या तो अधूरा रह जाता है, कार्य को या तो अधूरा रह जाता है या घटिया किस्म का होता है, क्योंकि उनकी इच्छा शक्ति में दृढ़ता का अभाव होता है। अच्छा देखिए, यहाँ कहता है कि जब कोई व्यक्ति सारा काम करता है, यानी कि रुचि रुचि मैंने सब चीज़ बताया, रुचि उत्पन्न किया, उस कार्य में पूरा समय दिया, लेकिन उसके बाद भी उसको असफलता मिलती है तो क्या करते हैं, उसको बैड लग कहते हैं। अब बहुत ऐसे होते हैं कि जब हम उस कार्य में मन ही नहीं लगाएंगे तो जाहिर सी बात है कि जब मन नहीं लगाएंगे तो रुचि नहीं उत्पन्न होगी, रुचि नहीं उत्पन्न होगी तो हमें उस कार्य के प्रति सफलता की प्राप्ति नहीं होगी। तो कार्य को की सफलता की प्राप्ति या की प्राप्ति के लिए हमें ज़रूरी है सबसे पहले उस कार्य में रुचि और अपना मेहनत। आगे कहता है कि और ऐसी स्थिति में वे काम के प्रति रुचि, उत्साह आदि को विकसित नहीं कर पाते हैं। अच्छा, जब नहीं कर पाएंगे तो हमें जाहिर सी बात है कि हमें क्या नहीं होगा, हमें लक्ष्य की प्राप्ति नहीं होगी। आगे कहता है कि इसलिए अबाध रूप से अपने निर्धारित लक्ष्य तक पहुंचने के लिए ज़रूरी है कि, कि हम पहले अपनी इच्छा शक्ति को क्या करें, मजबूत करें। यानी कि कोई भी कार्य करने से पहले अपनी जो will power है उसको आप मजबूत कीजिए। जब आपका will power जितना ज़्यादा मजबूत होगा उतना ही आपको उस कार्य में सफलता मिलेगी, आपको उस कार्य में रुचि मिलेगी, आपको उस कार्य में उत्साह मिलेगा, दृढ़ निश्चय होगा, आप आत्मविश्वास में आपकी वृद्धि होगी, ठीक है, आपके आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आपको अंत में सफलता की प्राप्ति हो जाती है। तो देखिए कहता है कि अपनी इच्छा शक्ति जितनी प्रबल होगी उतनी ही उसमें दृढ़ता आएगी और दृढ़ता से क्या होगा, उसी में अनुपात होगा। क्या क्या अनुपात होगा, तो कहता है आपकी रुचि बढ़ेगी, आपके उत्साह को ऊर्जा मिलेगी, आप दृढ़ निश्चयी बनेंगे, आपके विश्वास में वृद्धि होगी, आप पूरी तल्लीनता से काम में जुटे रहेंगे और फिर आप निश्चित तौर पर क्या प्राप्त कर सकेंगे, सफलता प्राप्त कर लेंगे। तो ये था इच्छा शक्ति के बारे में। आगे कहता है कि my dear student, आगे कहता है, याद रखिए, अपनी प्रबल इच्छा शक्ति के कारण ही विलियम शेक्सपियर ने नाटक लिखने की रुचि रखी थी और इससे वे विश्व के एक महान नाटककार बने। संगीत के अद्भुत शौकीन मोजार्ट विश्व के महान संगीतकारों की पंक्ति में प्रतिष्ठित हुए। वे सारी रात वे सारी रात छत पर बैठकर तारे निहारने के शौकीन गैलीलियो ने कई तरह के नए नए तारों की खोज करके अन्यत्र श्रेय प्राप्त किया। यानी कि देखिए ये सब कैसे किया, इनके अंदर में क्या थी, विल पावर थी, यानी कि ये अपनी पावर को मजबूत किया, इच्छा शक्ति को मजबूत किया, अपने अंदर में दृढ़ इच्छा उत्पन्न की। अब दृढ़ इच्छा उत्पन्न हुई तो इनके अंदर में प्रवृत्ति आया, प्रवृत्ति आया तो शोक शौक हुआ, शौक हुआ तो इनके अंदर में रुचि उत्पन्न हुई। तो जब रुचि उत्पन्न हो गई तो जाहिर सी बात है कि ये अपने कार्य को पूर्ण रूप से कर लिया है। अतः कहता है कि गोइको ने कहा, इच्छा शक्ति वाला व्यक्ति दुनिया को अपने माफिक ढाल लेता है। तो my dear student, आज की जो मैंने आपको कक्षा ली, आपकी आज की जो मैं कक्षा ली उसमें मैं आपको जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इच्छा शक्ति के बारे में बताया। तो सबसे पहले जीवन के लक्ष्य की प्राप्त करने, जीवन के लक्ष्य, जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने के अंतर्गत मैंने क्या बताया, यानी कि मनुष्य के अंतर अंदर में अनेकों प्रकार के लक्ष्य उद्देश्य होते हैं, लेकिन उस वो जितने भी लक्ष्य उद्देश्य होते हैं वो क्या होते हैं, पूर्ण रूप से सफल नहीं होते हैं। उसमें से कुछ ही क्या होते हैं, सफलता को प्राप्त करते हैं। और वे कौन सफलता की प्राप्त करते हैं, जो सबसे प्रबल होता है, यानी कि जिसमें व्यक्ति पूर्ण रूप से अपना योगदान देता है, अपना रुचि उत्पन्न करता है। तो अब अपना रुचि उत्पन्न करने के लिए व्यक्ति को क्या करना चाहिए, अपने विल पावर पर, जब तक उनका विल पावर मजबूत नहीं होगा, यानी इच्छा शक्ति मजबूत नहीं होगी, तो वे जीवन के लक्ष्य की प्राप्ति नहीं कर सकते। और जैसे जैसे आपका विल पावर यानी इच्छा शक्ति मजबूत होगी तो आप में क्या होगा, हमारे मन में क्या होगी, हमारे मन में अनेकों प्रकार की इच्छाएं उत्पन्न होगी। और जब इच्छाएं उत्पन्न होगी तो हमारे अंदर में दृढ़ शक्ति का विकास होगा। दृढ़ शक्ति के विकास से हमें प्रवृत्ति की ओर जाएंगे, और जैसे प्रवृत्ति की ओर जाते हैं तो हमें उसके प्रति शौक यानी कि एक अपने ओर रुझान आकर्षित करेगा। और जैसे जैसे हम उसके अंदर में जाते चलेंगे हमें सफलता की प्राप्ति होगी। तो उस स्थिति में हमारे अंदर में क्या होगा, रुचि उत्पन्न होगा। और रुचि उत्पन्न होगा तो जाहिर सी बात है कि व्यक्ति उस कार्य में अपने आप को पूर्ण रूप से ध्यान केंद्रित कर देंगे। और ध्यान केंद्रित करने से क्या होगा, वह अपने जीवन के लक्ष्य को प्राप्त कर सकते हैं। तो ये था हमारा जीवन के लक्ष्य को प्राप्त करने के लिए इच्छा शक्ति की उपयोगिता। तो my dear student, मैं अपनी वाणी को अब यहीं विराम देता हूँ। अगर किसी भी स्टूडेंट को किसी भी प्रकार की कोई भी अगर समस्या उत्पन्न होती है या आपको समझने में दिक्कत होती है तो आप मुझसे कंसल्ट कर सकते हैं। So thank you, have a nice day.